Hey guys welcome back to my YouTube channel love your look. आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो थोड़े दिन पहले की मेरे एक वीडियो में कमेंट आया था कि मैम banarasi silk saree कैसे पहने, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो अपलोड किया जाए। बहुत सारे लोगों को इसमें प्रॉब्लम होती होगी इसकी ड्रेपिंग में। तो ये रही मेरी साड़ी और ये है ब्लाउज़ का पार्ट, जो कि मैंने इस साड़ी से ब्लाउज़ का जो है कपड़ा वो निकाला नहीं है, तो मैं टकिंग यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ। तो देखिए, आप फर्स्ट राउंड की टकिंग इस तरह से आपको करनी है, बिल्कुल फ्लोर टच होना चाहिए। आप चाहे लूज़ पेटीकोट पहने यानी कि कॉटन का, या फिर आप चाहे तो शेवियर पहन के, दोनों की तरीके से आप टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। अगर आपका फाइनल सॉरी जो फर्स्ट राउंड की टकिंग है नीट एंड क्लीन और टाइट होगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने फर्स्ट राउंड की टकिंग कर ली है। अब चलते हैं पल्लू वाले पार्ट की तरफ। तो ये है मेरा पल्लू वाला पार्ट। इसको एक बार रफली इस तरह से आपको पकड़ लेना है। देखिए, ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जिनको sareedraping बिल्कुल भी नहीं आती है और जो बिगनर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ से पीछे से घुमाते हुए मैंने अपने बाएँ कंधे पे रख लिया है और इसकी लंबाई मैंने मेजर कर लिया है। घुटने तक की लंबाई मैंने ली है, तो उससे थोड़ा लंबा आप ले सकते हैं, अच्छा लगेगा, लेकिन छोटा मत लेना, ठीक है। एक बार ये बॉर्डर से लाके मैंने यहाँ पे चेक करके चेक कर लिया है। कई बार होता है जब आप शोल्डर के प्लीट्स बना लेते हो तो फिर बाद में सामने के प्लीट्स जो है वो बॉर्डर उल्टा पुल्टा हो जाता है। ये सबके साथ ये सब हुआ होगा। देखिए, अब इस तरह से बहुत सारे लोग इस तरह से भी बनाते हैं। देखिए, जो साड़ी पहनने में एक्सपर्ट है इस तरह से बनाते हैं। इस तरह से भी बहुत अच्छे से बन जाता है, लेकिन इसमें आपको एक चीज़ रहता है कि बीच से कोई भी एक दो प्लेट्स कभी खिसक जाए तो आपको बार-बार खोल के बनाना पड़ता है। तो इसके लिए मैं बहुत ही ईजी एक तरीका बताऊंगी जिससे आपके प्लेट्स बिल्कुल भी नहीं हटेंगे। देखिए, इस तरह से आपको कैंची के शेप में पकड़ना है दोनों साइड से। इसमें क्या होता है, दोनों साइड से आप पकड़ रहे होते हैं ना, तो कैंची के शेप में आपको इस तरह से पकड़ते जाना है। इससे क्या होगा, बीच के कोई भी प्लेट्स इधर उधर नहीं होंगे, नीचे खिसकेंगे नहीं, एक ही बार में आपका बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पे आप चाहे तो एक बार इसको बराबर से पकड़ के यहाँ पे आप सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं बिल्कुल टाइट। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल टाइटली होल्ड किया है एक हाथ से और हल्का सा झटक देंगे। झटकने के बाद देखिए, झटक झटक के एक एक प्लेट्स में यहाँ पे अरेंज कर रही हूँ। इससे क्या होता है, जब आप एक बार झटक देते हैं ना, जो आगे का प्लेट्स है वो खुद ही खुद सामने आ जाता है। तो इतना एक बार में मैंने पकड़ लिया है, इसको अपने शोल्डर पे रख लिया है। देखिए, अब मेरे दोनों हाथ फ्री हो चुके हैं और मैं अपने दोनों हाथों से बिल्कुल वही गाइडलाइन फॉलो करते करते जाऊंगी जो कि मैंने स्टार्टिंग में बनाया हुआ था। तो यहाँ पे देखिए, मुझे मेजर कर लिया मैंने कहाँ पे मुझे सेफ्टी पिन लगाना है। तो मैं वहाँ पे एक बार बिल्कुल बराबर से अच्छे से पकड़ लूँगी, उसके बाद सेफ्टी पिन लगाऊंगी। मैं बहुत छोटी-छोटी बातें आप लोगों को इसमें बता रही हूँ जिससे जो भी साड़ी पहनने वाले नए हैं उनको समझ में आ सके। यहाँ पे मैंने एक सेफ्टी पिन लिया है और हल्का सा जहाँ पे ब्लाउज़ की स्टिचिंग हुई है शोल्डर पे, उससे हल्का सा पीछे लगाया है, बहुत ज़्यादा पीछे नहीं लगाना है आपको। देखिए, यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मेरे कंधे के प्लीट्स बन चुके हैं। अब यहाँ पे जो अंदर का ये बॉर्डर है उसको इस तरह से पीछे की तरफ से ले आना है। लेकिन देखिए, पहले मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा पास आके दिखा देती हूँ। सामने के प्लेट्स बनाने से पहले इस बॉर्डर को ला के मैं पहले कमर में टक करूँगी और इस तरह से देखिए एक एक प्लेट्स जो मैंने सामने से बनाए हुए हैं उसको आपको पहले सेट कर लेना है। सामने के प्लेट्स यानी कि पल्लू के प्लेट्स, एक एक प्लेट्स कोई अंदर ना रह जाए, सामने से एक एक हाफ हाफ इंच की गैप पे सारे प्लेट्स आपको नज़र आने चाहिए। और यहाँ पे मैं एक ट्रिक छोटा सा अपनाऊंगी जो कि अच्छा है। सारे प्लेट्स को मैंने एक बार बराबर से यहाँ पे पकड़ लिया है, जहाँ पे शोल्डर के प्लेट्स लगाए हैं ना उसे थोड़ा सा नीचे। इसके बाद जो ऊपर का ये बॉर्डर है उसको हटा देंगे। देखिए अभी मैं हटा के आपको दिखाती हूँ। ऊपर का जो ये बॉर्डर है इसको मैं यहाँ से हटा दे रही हूँ। हटाने के बाद सारे प्लेट्स मैंने अंदर से पकड़े हुए हैं। यहाँ पे एक छोटा सा सेफ्टी पिन लगाएंगे। इससे क्या होगा कि आपके प्लेट्स बार बार ऊपर की तरफ मतलब नेक की तरफ ऊपर भागेंगे नहीं, आपने जहाँ पे सेट किया है वैसे ही बना रहेगा। और ये सेफ्टी पिन आपका बिल्कुल नहीं दिखता है, किसी को पता नहीं चलेगा और आपको बार बार अपनी साड़ी सही नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, देखिए इस तरह से मैं इस वाले बॉर्डर को टाइटली कमर पे क्रॉस करवाते हुए ला रही हूँ और इस बॉर्डर को पकड़ते हुए देखिए छोटे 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 तीन से चार पाँच आप प्लेट्स बना सकते हैं छोटे छोटे। मैं आपको एक बार और दिखाऊंगी जिससे आपको समझ में आ सके। देखिए एक बार खोल के आपको दिखाती हूँ। ये बॉर्डर आपको पकड़ना है, देखिए ये वाला बॉर्डर पकड़ लिया इस तरह से। इसके बाद छोटे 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 प्लेट्स आपको यहाँ पे पाँच से छः चार पाँच जैसे आपको पसंद है बना सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बनाना है। और एक सेफ्टी पिन लिया है मैंने अपने पेटीकोट और इस छोटे छोटे प्लीट्स पे स्टिचिंग करते हुए लगाऊंगी, जैसे कि आप किसी चीज़ की सिलाई करते हैं ना उस तरह से आपको लगाना है, जिससे आपकी साड़ी भी बची रहे। बार बार आप ऐसे सेफ्टी पिन लगाएंगे तो आपकी साड़ी भी फट सकती है। देखिए अब कमर पे एक साइड बिल्कुल टाइट फिट हो गई है मेरी साड़ी, इधर का कोई टेंशन नहीं है। अब चलिए बनाते हैं सामने की प्लीट्स। तो सामने के प्लीट्स बनाने के लिए मैंने बहुत थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ दिया है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इतना ही आपको छोड़ना है, ज़्यादा नहीं छोड़ना है। इतना छोड़ दिया है, उसका रीज़न मैं बताऊंगी लास्ट में कि क्यों छोड़ रही हूँ। इसके बाद आपको देखिए सिल्क की साड़ी है या फिर banarasi saree है, आप जो भी साड़ी पहनते हैं मतलब सिल्क की साड़ियों के टाइप में, तो उसमें आपको क्या होता है सामने की प्लीट्स आप चौड़े चौड़े लीजिए, बहुत ही अच्छे से इसकी फिनिशिंग आती है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से देखिए जितनी मेरे हाथ की चौड़ाई हो सकती है, मतलब पकड़ सकती हूँ जितना, उतना चौड़े में प्लीट्स ले रही हूँ। और ये ब्लाउज इसका नहीं निकाला हुआ है तो साड़ी <laughs> काफ़ी ज़्यादा लंबी हो भी गई है और इसमें बहुत सारे प्लीट्स भी बन रहे हैं। तो साड़ी में जितना प्लीट्स बने उतना ही अच्छा लगता है ना। तो इस तरह से आपको सेम वही टेक्निक आपको अपनाना है, कैंची की तरह आपको सारे प्लीट्स को पकड़ते जाना है। अब देखिए सारे एक बार मैंने सारे के सारे प्लीट्स इस तरह से बना के एक बार मैं बराबर से इसको पकड़ूंगी। पकड़ने के बाद देखिए, अंदर के प्लेट्स मैंने इस तरह से उठा दिए हैं। अब देखिए, राइट साइड में कई बार होता है कि राइट साइड में हमारे फैब्रिक ज़्यादा छूट जाता है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, मैंने जो ऊपर का एक प्लेट्स है उसको खोल दिया है और एक चौड़ा प्लेट्स बनाऊँगी जिससे राइट साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा हुआ है उसको भी मैं इसमें मैनेज कर लूँ, नहीं तो उधर की तरफ अच्छा नहीं लगेगा। नीचे की तरफ से ऐसे लगता है छोटे छोटे मैंने प्लेट्स बनाए हैं, कमर पे वैसे दिखता है। तो इस तरह से मैंने थोड़ा पास आके आपको दिखाती हूँ। जो चौड़ा प्लेट्स है उसको बनाने के बाद एक बार सारे प्लेट्स को मैं एकदम बराबर से पकड़ रही हूँ, जिससे कि जब मैं टक करूँ ना तो बिल्कुल इधर उधर ना गिरे। देखिए ये चौड़ा प्लेट्स है, अंदर बाकी सारे प्लेट्स छोटे छोटे हैं। और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने छोड़ा हुआ था थोड़ा सा, वो मैं आपको दिखाती हूँ, वैसा का वैसा है अभी। देखिए ये वैसे ही अभी है, इसका भी कुछ नहीं करना है, बस हल्का सा झटक के अपनी साड़ी अच्छे से सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद आपको क्या करना है कि एक बार आप फ्लोर पे देख लीजिए कि कितना टच करवा के आपको साड़ी पहनना है, बाकी वहीं से आप टकिंग शुरू कर दीजिए। देखिए एक बार मैं चेक कर रही हूँ कितने साइज़ में मुझे यहाँ पे टक करना है और जहाँ से मुझे टक करना है वहाँ से मैं सारे प्लेट्स को इस तरह से पकड़ रही हूँ। पकड़ने से क्या होता है कि आपके कोई प्लेट्स ऐसा नहीं है बाद में छूट जाए, नहीं तो फिर आपकी सारी मेहनत बेकार जाएगी। और बहुत ही नीट एंड क्लीन आपको टक करना है। अगर अंदर की तरफ आप गट्ठर जैसा या मोटा सा रह गया ना तो आपका पेट मोटा दिख सकता है, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें कि बहुत ही नीट एंड क्लीन और हल्का सा आप ऐसे झटक के टक करें तो आपकी साड़ी जो है बहुत ही अच्छे से मैनेज हो जाएगी और टमी मोटा नहीं दिखेगा। अब यहाँ पे मैंने एक बड़ा वाला सेफ्टी पिन लगाया है, मैंने बहुत सारे वीडियोज़ में बताया है, मतलब कि हर वीडियो में बताया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो सेफ्टी पिन लगा लिया है। अब लगाने के बाद आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड में थोड़ी सी जगह होती है, वहाँ से जो मैं छोड़ थोड़ा सा मैंने फैब्रिक नहीं छोड़ा था उसको मैंने खींच खींचा इस तरह से। और खींचने के बाद आप देख सकते हैं आगे से लेकर पीछे तक आपकी साड़ी बिल्कुल टाइट फिटिंग हो गई है। कई बार मुझे ऐसे भी कमेंट्स आए हैं कि पीछे से साड़ी मेरी लूज़ लगती है और आगे से अच्छी लगती है। तो आप बस छोटा सा यही टिप्स अपनाएँ और आप बहुत ही टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। अब आपको सामने के प्लेट्स अरेंज करने के लिए किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप अकेले हैं तो मैनेज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं एक साड़ी पिन लगा रही हूँ। साड़ी पिन आपको कैसे लगाना है, देखिए सारे, ये कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आपको पसंद है तो आप लगा सकते हो। वैसे सिल्क की साड़ियों में, banarasi silk की साड़ियों में अच्छा लगता है ये, इसलिए मैं यहाँ पे लगा के आप लोगों को दिखा रही हूँ। और इस तरह से देखिए मैंने एक बार सारे प्लीट्स को बराबर से पकड़ लिया है और ये साड़ी पिन लगा दूँगी। अगर आपको पसंद है तो आप भी लगा सकते हैं, थोड़ा अलग लगता है देखने में। बाकी हर साड़ियों में आप ट्राई मत करना, सिर्फ सिल्क के सिल्क या फिर बनारसी साड़ियों में आप इसको ट्राई कर सकते हैं, ये अच्छा लगता है। इससे प्लीट्स भी काफ़ी अच्छे दिखते हैं सामने के।
अब आपको अपने सारे प्लेट्स को कैसे अरेंज करना, हल्का सा झुक जाएँ, इस तरह से एक एक प्लेट्स को पकड़ लीजिए। पकड़ने के बाद अपने हाथों से इसको प्रेस करते जाइए। इसके ख़ास बात होती है, आप हाथों से प्रेस कर देंगे तो उसी जगह पे ये सेट हो जाता है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और हल्का सा झुक जाएँ और इसके सारे प्लेट्स पकड़ने के बाद आप देख सकते हैं मैंने पैर के नीचे इसको दबा लिया है। दबाने के बाद झुक के मैंने सब प्रेस कर लिया है। प्रेस करने के बाद ये है मेरा फाइनल लुक। देखिए हो गई ना टाइट फिटिंग सारी ड्रेपिंग। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। पहली बार आए हैं तब भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। ऐसे ही मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं इतनी ही टाइट फिटिंग सारी ड्रेपिंग के लिए। सो, मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। बाय बाय, ओम साई राम।